So hi everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Peeling Solution. इस वीडियो में Peeling Solution की बात करेंगे, इसके बारे में क्या-क्या इसके Benefits हैं, क्या मुझे एक्सपीरियंस मिला है इसको यूज़ करने से, मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये Peeling Solution क्या है? Peeling Solution एक सीरम है जो एक पीलिंग की तरह आपकी स्किन पे काम करता है। ये आपकी डल स्किन को ब्राइटन करने में बहुत अच्छे से हेल्प करता है। बहुत ज़्यादा लोगों को पहले से पता होगा, कुछ लोग तो इसको यूज़ भी कर रहे होंगे, लेकिन कुछ लोग होंगे जिन्हें नहीं पता। तो आज इसी बारे में बात करेंगे कि इसका क्या बेनिफिट है, क्या Benefits मैंने फील किया है और ये कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, सो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि जोन सा Peeling Solution मैं यूज़ कर रही हूँ वो कौन सा है। सो, वो है ये Saturn की तरफ से Saturn Peeling Solution. इसके अंदर AHA है 25%, इसके अंदर BHA है 2% एंड PHA है 5%। तो ये जो AHA, BHA, PHA है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनका क्या मतलब है, ये क्यों हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे से वर्क करते हैं, ये किस तरह से वर्क करते हैं, मैं सारा इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सो, मैंने इसको यूज़ करना स्टार्ट किया है, काफ़ी दिन हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए और मुझे लगा कि मुझे इसको आपके साथ शेयर अप करना चाहिए क्योंकि लास्ट थ्री मंथ से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत अच्छे से स्किन में एक डिफरेंस लेके आता है जो कि आपको खुद ब खुद फील होगा। तो ये Saturn Peeling Solution जो है, इसके अंदर जो AHA, BHA, PHA है, लाइक ये तीनों का जो ट्रायो है ये हमारी स्किन पे एक्सफोलिएशन का काम करता है, एक्सफोलिएट करता है हमारी डेड स्किन सेल, जितनी भी टॉप लेयर पे डेड स्किन सेल है उसको रिमूव कर देता है। तो क्या होता है कि हमारी न्यू स्किन आ जाती है, revitalize हो जाती है हमारी स्किन और हमारी स्किन जो डलनेस होती है वो सारी उतर जाती है। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छे से काम करता है। तो जो नॉर्मल सीरम्स होते हैं इसको हमने उस तरह से यूज़ नहीं करना होता है, इसको यूज़ करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है जो कि मैं नेक्स्ट डेमो में आपको करके बताती हूँ। अभी सबसे पहले हम जान लेते हैं AHA, BHA, PHA क्या है। तो 25% AHA means alpha hydroxy acid जो इसके अंदर है वो है 25%। सो AHA हेल्प करता है, इफेक्टिवली रिमूव करता है आपके डेड स्किन सेल को, जो कि डेड स्किन सेल आपके टॉप लेयर के ऊपर होते हैं उसको रिमूव करता है। उससे क्या होता है कि आपकी fresh, bright and youthful looking skin जो है वो रिवील हो जाती है। तो इस तरह से ये हेल्प करता है। ये एक तरह का Peeling Solution है, इसको आपने लगा के नहीं रखना है। तो इसका डेमो भी मैं करके बताती हूँ कि इसको यूज़ किस तरह से करना है। सो नेक्स्ट इसके अंदर है BHA जो कि 2% इसके अंदर डाला गया है। ये है बीटा हाइड्रोक्सी एसिड इसको बोला जाता है और इसका क्या काम है, ये डीपली पेनिट्रेट हो जाता है आपकी स्किन के अंदर तक एंड और जितना भी एक्सेस ऑयल है आपकी स्किन पे उसको ड्राई आउट करता है और सारा सोख लेता है उस एक्सेस ऑयल को। सो PHA है इसके अंदर जो है पॉली हाइड्रोक्सी एसिड, ये 5% डाला गया है। इसका क्या काम है, ये आपकी स्किन पे इरिटेशन नहीं होने देता, जितनी भी इरिटेशन होती है या रैशेज हो जाते हैं, उन चीज़ों को ये नहीं होने देता है। PHA की वजह से ये एकदम स्मूथली ग्लाइड करता है आपकी स्किन के ऊपर और अच्छे से डीपली पेनिट्रेट हो जाता है और आपकी स्किन को सॉफ्ट करता है, स्मूथनिंग कर देता है पूरी आपकी स्किन पे। सो ये एक तरह का ट्रीटमेंट है आपकी स्किन के ऊपर, आप अपने pores को अच्छे से क्लीन कर सकते हो। ये एक तरह का ट्रीटमेंट है pores को क्लीन करने के लिए। और discolouration, जो अनवांटेड discolouration हमारी स्किन पे हो जाती है, लाइक अपने लिप्स के अराउंड ब्लैकनेस आ जाती है या कईयों को कुछ काले काले धब्बे होते हैं, उस तरह की चीज़ों को ये discolouration को रिमूव करने में बहुत बहुत अच्छे से काम करता है। सो, एक तरह का ट्रीटमेंट है ये, इसको आपको करना चाहिए। इसे सिर्फ वीक में एक बार हमने यूज़ करना है। किस तरह से यूज़ करना है ये भी मैं आपको बताती हूँ। सो, इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपने अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश किए हुए फेस पे ही इसे अप्लाई करना है। जब अच्छे से फेस को आपने ड्राई आउट कर लेना है लाइक टॉवल के साथ, तो उसके बाद आपने इस Peeling Solution को लेना है और इसको अपने फेस पे अप्लाई करना है। अच्छे से धीरे धीरे मसाज करनी है फिंगर्स के साथ, बहुत ही जेंटली मसाज करें और जब तक ये अच्छे से अंदर तक चला जाए उसके बाद आपने इसको 10 मिनट से ज़्यादा अपने फेस पे अप्लाई करके नहीं रखना है। पूरे 10 मिनट होने के बाद आपने अच्छे से अपने फेस को वॉश करना है और इस तरह से आपने इसे यूज़ करना है। ड्राई आउट होने के बाद आप मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो, उसके बाद मॉइस्चराइज़र के बाद आप मेकअप भी अप्लाई कर सकते हो। लेकिन याद रखें इसे डेली यूज़ नहीं करना है, इसे वंस अ वीक ही यूज़ करना है, सिर्फ हफ्ते में एक बार यूज़ करना है। सो, ये Peeling Solution जो होता है ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो Saturn का ही मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये पैराबिन फ्री है, सल्फेट फ्री है, मिनरल ऑयल नहीं है इसके अंदर कोई, और कोई भी आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस वगैरह नहीं है। सो, इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। सो वीकली exfoliate करना चाहते हो अपनी स्किन को तो ये जो Peeling Solution है Saturn का, ये बहुत अच्छे से काम करेगा। ये आपकी स्किन को ग्लोई करेगा और आपके pores को अच्छे से क्लीन करेगा, जेंटली क्लीन हो जाएंगे, dead skin cell रिमूव हो जाएंगे, fresh youthful looking skin आपको मिल जाएगी। सो Coupan Code आपको यहाँ पे मिल रहा होगा, ये कूपन लगाओगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा बड़े आराम से। सो प्रिकॉशंस यही हैं कि इसको आपने 10 मिनट से ज़्यादा लगा के अपने फेस पे बिल्कुल नहीं रखना है और अपनी आईज़ के अराउंड इसको लगाना है। अगर आपके आईज़ में ये थोड़ा सा भी चला गया तो ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, तो इसको आईज़ से थोड़ा बचा के रखना है और इसको किसी बच्चों के हाथ में नहीं आने देना है। इसी तरह की प्रिकॉशंस हैं। तो अच्छी बात यह है कि जब आप इस वेबसाइट से अगर आप इसे Purchase करते हो तो आपको थर्टी डेज़ का फ्री रिटर्न भी आपको वहाँ पे मिल जाता है, तो वो जो कि काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि स्किन केयर ब्रांड पे इस तरह के रिटर्न्स हमें देखने को नहीं मिलते हैं आगे पीछे। सो गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि Saturn का Peeling Solution आप ज़रूर यूज़ करें। ये आपकी डल स्किन को पूरा पील अवे कर देगा और रेडिएंट स्किन जो है वो रिवील हो जाएगी। सो I hope कि आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। रहा है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर सकते हो आप आगे, एंड इस तरह की वीडियोस मैं और लेके आती रहूँगी। तब तक के लिए take care, bye bye and thank you for watching guys.